देख रहे होंगे यह देली सेट का कोशन है और कोशन नुबर तूपिक है इन्वस्टिंडिमेटरी फांक्षन जिसमें हम लोगों ने सीवेसी टूज़ाजन सेवेंटीं कंपार्टमेंट एक्जामिशन के कोशन को क्लेक किया है तो देखे रहे होंगे यह देली सेट का कोशन है और ओटसेट देली इसमें भी यह कोशन आया था सो बोर्ड एग्जामनेशन के अगर आप प्रिवेस फाइव येर्स के अच्छे से प्रेटिस करते हैं कि सीवेसी में यह देखा गया है कि कोशन रिपीट भी करता है ऐसा नहीं कि कोशन रिपीट नहीं करता है और अगर कोशन रिपीट नहीं होगा सो एटलीस पैटन तो ही रहेगा सिर्फ नम्बरिंग बदल जाएगी तो हमने कोशन को अच्छे से प्रिपेर किया हुआ है तो हमें वह भी एक क्लियर एज देता है आएए स्टार्ट करते हैं कोशन नम्बर वन से ना इनकोशन नम्बर वन आप देख रहोंगे हमें एक प्रूफ करना इस फॉर्मले में जब कभी भी 1 प्लस x और 1 माना 6 दोनों एक साथ आए तो सबसे जो बेस सब्स्टिजूशन है वो है x के जगब पर आज़र कॉस थीटा पुट कर लिए या कॉस टू थीटा पुट कीजिए फॉर्मले में बेसे शीकिजेकरा दू साथ या क्ने वे फॉर्मले में to re kto साथ व्यानी होगे इसी में एक स्पॉर्मले में to re to impose कंवाहब की एक सबस्दूर्मले में चाहए प्रएक है यह तो same thing है सिर्फ क्या है नियुमिरेटर डिनोटर में जो difference सिर्फ साइन का है यह जो formula हम नियुमिरेटर में अपलाई कर रहे हैं विलकूर exactly वही formula हमें denodative लाई करना पड़ रहा है अब हम root 2 को cancel कर सकते हैं root 2 root 2 root 2 root 2 root 2 root 2 so all the root 2's are cancel तो बच किया जाएग हमारे पास what we are doing dividing numerator denominator by cos theta by 2 क्या होगा यह 1 minus 10 theta by 2 divided by 1 plus 10 theta by 2 okay so again अब एक formula याद करिए यह किसका formula है अगर आपने ignoratory के formula को prepare किया होगा so 10 pi by 4 minus theta का यह formula हो जाएगा याद करिए 10a minus 10b so 10a 10 pi by 4 1 minus 10 theta by 2 नहीं अब 10 plus 10 तो cancel हो गया so we are getting pi by 4 minus theta by 2 so again वापस यहाँ पर आजाते हैं यहां से theta क्या होगा अगर हमने x को cos theta put किया है तो simply theta हो जाएगा cos inverse x so theta की जिगह पर cos inverse x put कर देते हैं so here we have cos inverse x which is the simple answer so question मैं question को simple to average की category में put करूँगा इस question को okay आई question number second पर आते हैं जो outside Delhi का question है और यह two time repeat कर चुगा है न so now the question is 10 inverse 1 minus x 1 plus x equals to 1 by 2 10 inverse x okay अभी हमने question किया है और यहां देखे 1 minus 10 1 plus 10 यहां अभी तो 1 minus 1 plus है so inverse 3 का formula अप्लाई हो जाएगा so left hand side में हो गया 10 inverse 1 minus 10 inverse x equal to 1 by 2 10 inverse x 10 inverse 1 क्या होगा 5 by 4 yes इसको तरह के हम add करेंगे तो यह बन जाएगा 3 by 2 10 inverse x so what is 10 inverse x क्या होगा इस 2 by 3 को इतर लाएगे it is 2 by 3 into pi by 4 okay so it is simply pi by 6 so x equal to 10 pi by 6 और dear friend 10 pi by 6 की value किते होते है 10 pi by 6 meaning 10 30 और 10 30 होता है 1 by 3 which is simple answer so I think this question number 2 is quite simple one यह ज्यादा simple question था लेकिन यहां पर एक चीज़ ध्यान अटना है कि हम पहले step में यह formula apply करेंगे अगर हम यह formula apply करने से चूप जाते हैं और हम कोई भी दूसरे method से इसको start करते हैं suppose हमने इसको convert करना सुरू कर दिया है या कोई और formula apply करना सुरू कर दिया है तो यही question एक difficult question में convert हो जाएगा so dear friends inverse trigonometry function CBC 2017 compartment examinations में जो भी questions आये थे dairy set और outside dairy set उसको में यहाँ पर solve किया है so thank you very much for watching this video thank you हम हम के रपते हैं थाएएव पूसरे जदेप्ट करते हैं प्वाभव में जपते हैं जब हो ऐवीब लाएप सबतार फॉeln